हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? आई होप सो आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे, हम भी बहुत अच्छे हैं। आज मैं एक्चुअली अपने हस्बैंड के लिए लंच प्रिपेयर कर रही थी तो मैंने सोचा कि मैं वीडियो शूट कर लेती हूँ। तो आज मैं बना रही हूँ लंच में मटर पनीर चावल और रायता और रोटी। एक्चुअली उनको ऑफिस जाना है आज दोपहर में तो मैंने सोचा कि मैं लंच प्रिपेयर कर लेती हूँ और साथ के साथ वीडियो भी शूट कर लेती हूँ। तो अब मैं कोशिश करूँगी कि मैं अपने वीडियोस कंटिन्यू कंटिन्यू रखूँ, क्योंकि बहुत गैप हो जाता है थोड़ा सा डिले बहुत टाइम से कोशिश करती हूँ अब बनाऊँ अब बनाऊँ, नहीं बना पाती हूँ। लेकिन अब आज से मैं कोशिश करूँगी कि मैं डेली एक वीडियो ज़रूर डालूँ। तो प्लीज़ आप लोग वीडियो पूरा देखिएगा। तो यहाँ पे मैंने मटर पनीर बनाने की तैयारी की है। उसके लिए मैंने दो प्याज ले लिए थे, दो टमाटर ले लिए थे, जिनको मैंने रफली चॉप कर लिया है। और मैंने यहाँ पे लहसुन और मिर्च और अदरक ले ली थी। और मैंने यहाँ पे काजू ले लिए थे, एक बड़ा चम्मच, इनको मैंने गर्म पानी में बॉईल करके रख दिया था। और मैंने कुछ खड़े मसाले ले लिए थे, जिसमें मैंने ते, दो तेज़ पत्ता, काली मिर्च और दालचीनी और लौंग, ये सब चीज़ें मैंने ले ली थी। तो इसी को मैंने मटर पनीर बनाने की तैयारी करने के लिए मैंने यहाँ पे कढ़ाई रख दी है और तेल गरम हो गया था। यहाँ पे मैंने ज़ीरा और तेज़पत्ता, लौंग, सारे जितने हमने खड़े मसाले लिए थे मैं सारे इसमें डाल दूँ और इसको हल्का सा तड़कने देंगे कि इसके जो खुशबू है थोड़ा सा मतलब अच्छे से खुशबू पूरे ऑयल में हो जाए। तो जितना अच्छा हम थोड़ा सा, और इसके गैस ज़्यादा हाई नहीं रखेंगे, हल्के हल्के इसको भून के। और यहाँ पर जो हम हमारे टमाटर और प्याज ये सब हैं, हम इसमें सारी चीज़ों को अच्छे से उसमें डाल देंगे और इसको अच्छे से हम सौटे करेंगे। और आज जो मैं मटर पनीर बना रही हूँ, आप, मैं इस तरीके से ही मटर पनीर बनाती हूँ। आप मुझे ज़रूर बताइएगा कि आप लोग कैसे मटर पनीर बनाते हो और जो मैंने बनाया वो कैसा लगा आप लोगों को, आप ज़रूर मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। और इस वीडियो में अगर कहीं से भी, कहीं भी कुछ ऊपर नीचे हो जाए तो प्लीज़ सॉरी, बहुत दिनों बाद वीडियो शूट कर रही हूँ तो थोड़ा सा ऊपर नीचे हो सकता है, तो प्लीज़ सॉरी। तो यहाँ पर मैंने सारी चीज़ों को अच्छे से टॉस कर ले रही हूँ। यहाँ पर मैंने काजू भी डाल दिए थे लास्ट में, और यहाँ पे हम हल्का सा नमक अपने स्वाद अनुसार डाल देना, वही मैंने डाला। इसको अच्छे से हम टॉस कर लेंगे और इसको थोड़ी देर हम इसको ढक के रख देंगे। तब तक हम यहाँ पर अपने दूसरी प्रिपरेशन कर लेंगे। यहाँ पर मैंने राइस बनने के लिए रख दिए थे और आप लोग मुझे बताइएगा आप राइस कैसे बनाते हो। एक्चुअली मैं राइस पानी उतार के बनाती हूँ और, और जब भी मैं राइस बनाती हूँ उसमें एक चम्मच मेथी ज़रूर डाल देती हूँ, क्योंकि थोड़ा सा राइस हैवी बहुत ज़्यादा हो जाते हैं और थोड़ा मुझे दिक्कत भी करते हैं, तो मैं इसमें मेथी डाल देती हूँ जिससे पेट में प्रॉब्लम नहीं होती है और मैं सभी के लिए फिर डाल देती हूँ क्योंकि बच्चे खाएँ, बड़े खाएँ, किसी को प्रॉब्लम नहीं होती। अगर आपको चावल खाने में कोई दिक्कत होती है तो आप मेथी डाल के ज़रूर खाएँ, आपको बहुत अच्छा लगेगा। इसमें टेस्टलेस होता है, ऐसा कोई टेस्ट नहीं होता है कि इसमें कोई मतलब चावल बनने के बाद कोई टेस्ट ख़राब हो जाए। बहुत अच्छे लगते हैं, आप एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा। अब मैंने जो सारा मसाला बना के रखा था, प्याज टमाटर सॉर्ट करके उसको ठंडा होने के रख दिया था और यहाँ मैंने लगभग 300 ग्राम पनीर ले लिया था। इसको मैं अच्छे से कट कर ले रही हूँ पीस बाय पीस और मैं यहाँ पर पनीर को हल्का सा भून लूँगी जिससे कि जो उसका अंदर से कच्चापन है वो थोड़ा सा निकल जाएगा और थोड़ा पनीर हमारे अच्छे लगें, क्योंकि कच्चा पनीर एकदम डाल दो तो अजीब मतलब टेस्ट होता है। मुझे मतलब पर्सनली वो नहीं पसंद होता है। मुझे लगता है कि थोड़ा सा भून लें, ज़्यादा नहीं भूनते क्योंकि ज़्यादा भून लो तो फिर वो टाइट टाइट हो जाते हैं अंदर से। हल्का हल्का टॉस कर लो तो इससे क्या होता है पनीर का टेस्ट थोड़ा सा बदल जाता है और अच्छा भी बनता है पनीर। तो इसके बाद मैंने हल्का सा पनीर को टॉस कर लिया है तब, और इसके बाद मैं हल्का सा टॉस करने के बाद इसको मैंने फिर प्लेट्स में निकाल लिया था क्योंकि इसमें ज़्यादा नहीं हम इसको फ्राई करेंगे। और उसके बाद मैंने उसी कढ़ाई में जिसमें मैंने सारा पनीर और पेस्ट तैयार किया था उसी में मैंने दो बड़े चम्मच ऑयल डाले और उसमें एक आधा चम्मच मैंने जीरा डाला और उसमें सारे मसाले डाले, हल्दी एक चम्मच एक चम्मच धनिया और एक चम्मच मैंने कश्मीरी लाल मिर्च डाली और इसको हल्का सा हम इसको बहुत स्लो गैस में इसमें हम भुने में भूनेंगे क्योंकि अगर हमने इसको हाई फ्लेम करेंगे तो मसाला हमारा जल जाएगा तो टेस्ट पूरा फ्लेवर बिल्कुल बदल जाएगा, इसका टेस्ट बिल्कुल बदल जाएगा। उसके बाद जो हमने पेस्ट तैयार किया था वो पेस्ट हम इसमें मिला देंगे और ये इतना क्रीमी टेक्सचर थोड़ा सा अगर हम काजू उबाल के अगर डालते हैं ना तो थोड़ा सा टेस्ट बहुत अलग हो जाता है। उसका क्या होता है कि बहुत क्रीमी क्रीमी बहुत हो जाता है और बहुत अच्छा फिर पेस्ट बनता है। तो आप देख सकते हो कितना क्रीमी टेस्ट बन के तैयार हुआ है। और फिर मैंने यहाँ पर जो मैंने राइस रखे तो उसको चम्मच से एक बार चला लेंगे और आप देख सकते हो किस तरीके से बन के तैयार हो गया। मैं यहाँ पर इसका जो पानी है वो उतार लूँगी और फिर इसका पानी उतारने के बाद इसका गैस बिल्कुल बंद कर दूँगी और इसको ढक के थोड़ी देर के लिए भाप में पकने दूँगी। इससे क्या होगा, बहुत अच्छे से ये हमारे जो चावल हैं उबल जाएँगे। और उसके बाद क्या हुआ, मैंने उस जो पेस्ट मिक्सी के जार में बनाया था उसी में थोड़ा सा पानी लेकर मैंने इसमें डाल दिया है और जार में उसी में मैंने हल्का सा पानी डाल के और इसमें मैंने दोबारा से पानी हल्का सा करके और उसी कढ़ाई में मैंने डाल दिया। थोड़ा सा टेस्ट बढ़ाने के लिए, फ्लेवर लाने के लिए मटर पनीर में मैंने यहाँ पे ताज़ी मलाई ली और इसको अच्छे से मिला के और मैंने पेस्ट में डाला। इससे बहुत इसका टेस्ट इन्हेंस हो जाता है और थोड़ा सा इसमें लगभग दो से तीन चम्मच आप ताज़ी है तो दो से तीन चम्मच डाल सकते हैं। और कोशिश करिएगा कि ताज़े दूध की डालें तो उसका फ्लेवर, उसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। अगर नहीं भी डालेंगे तब भी मटर पनीर है तो वो तो अच्छा बनेगा ही, लेकिन अगर एक बार मलाई डाल देंगे तो इसका टेस्ट इन्हेंस हो जाता है। तो थोड़ी देर मैंने इसको ढक के रख दिया था, मसाला हमारा ऑलमोस्ट पक गया था। अब मैं इसमें डालूँगी ये पनीर मसाला। मैं पनीर मसाला मार्केट से लेकर आई थी, इसका फ्लेवर बहुत अच्छा आता है तो मैं यहाँ से लगभग दो से तीन चम्मच डाल दे रही हूँ। इसका जो टेस्ट है सच में बहुत अच्छा है।
और जब मसाला बन जाएगा उसमें हम अपने अनुसार पानी डाल देंगे। आपको जितना गाढ़ा और जितना उसकी ग्रेवी बढ़ानी है तो आप वैसे कर सकते हैं। और मैंने यहाँ पर थोड़ा सा इसमें मैं ग्रेवी वाला इसमें बना रही हूँ तो थोड़ा सा पानी डाला है, आप अपने हिसाब से डाल सकते हैं। मैंने लगभग यहाँ पे एक गिलास भर के पानी डाला।
मैंने यहाँ पे मटर डाल दिया और इसको थोड़ा सा मैंने बॉईल करने के लिए रख दिया था। तो आपने देखा मेरा राइस तैयार हो गया है, यहाँ पनीर तैयार ही हो रहा है। और इधर मैंने सोचा लो रायता बना लेती हूँ, तो रायता के लिए मैं दही लेकर आई। तो ये मेरा घर का दही मैंने बनाया, तो उसी को मैंने अच्छे से मथानी से मथ लिया है। और उसके बाद इसमें मैंने मैंने बूंदी का रायता मैं बनाने वाली थी, तो मेरे पास इतना टाइम नहीं था कि मैं बूंदी बना सकूँ, तो मैं मार्केट से दो पैकेट बूंदी के ले आई थी, तो वही मैंने इसमें डाल दिए थे। तो अच्छे से आप देख सकते हो कितना गाढ़ा गाढ़ा सा हो रहा है। तो बहुत घर का दही तो ऑलमोस्ट सच में, और हमेशा सभी को घर का ही दही खाना चाहिए, क्योंकि यार मार्केट के तो सबको पता है कि कैसा फ्लेवर होता है वहाँ का। तो मैंने यहाँ पे बूंदी का रायता बनाया था, और जब तक मैंने बूंदी का रायता बनाया तब तक यहाँ ऑलमोस्ट मेरी जो पनीर की सब सब्ज़ी थी तो वो ऑलमोस्ट उबाल आ चुका था उसमें। तो मैंने इसको अच्छे से एक बार और हम चला देंगे। और यहाँ पे मुझे थोड़ा सा कलर लाने के लिए थोड़ा कश्मीरी लाल मिर्च कम लग रही थी, तो मैंने थोड़ा सा और कश्मीरी लाल मिर्च डाल दी। और लास्ट में मैंने इसमें नमक डाल दिया। मैंने अभी तक नमक बस पेस्ट में डाला था, अब मैंने अपने आप अपने स्वाद अनुसार इसमें नमक डाल सकते हैं। मैंने यहाँ पे नमक डाल दिया और इसको थोड़ा सा बॉयल आने के लिए और रख दिया है, क्योंकि हम थोड़ा सा ज़्यादा गाढ़ा नहीं, क्योंकि गाढ़ा नहीं खाते हैं, क्योंकि रोटी के साथ थोड़ा सा ग्रेवी वाला पनीर अच्छा लगता है। तो मैं थोड़ा सा ग्रेवी वाला पनीर बनाती हूँ जिससे कि अच्छा लगता है खाने में। और यहाँ पर मैंने फिर बूंदी के रायते में नमक डाला, मैं नमक और इसमें थोड़ा सा मैंने एक चम्मच चीनी डाली और इस और देख सकते हैं आप रायता बनकर तैयार हो चुका है। और अब मैं यहाँ पर आटा लगा लेती हूँ। तो यहाँ पर रोटी बनाने के लिए मैंने आटा लगाना शुरू कर दिया है।
और मैं जब भी आटा लगाती हूँ तो मैं आटा को पूरा नहीं मारती हूँ, थोड़ा सा इस तरीके से मार के और थोड़ी देर के लिए कम से कम पाँच से दस मिनट के लिए छोड़ देती हूँ। तो क्या होता है, आटा थोड़ा सा ढीला हो जाता है और जब हम इसको दोबारा मारने चल चलते हैं तो इतनी मेहनत नहीं लगती और बहुत अच्छा बन के आटा जो उसमें रोटियाँ हैं बहुत अच्छी फूल फूल के तैयार होते हैं। तो मैं थोड़ी देर के लिए रख देती हूँ। अब यहाँ पर मैंने पनीर चेक किया, आप देख सकते हो पनीर ऑलमोस्ट बन के रेडी हो गया है। यहाँ पे मैंने लास्ट में धनिया और कसूरी मेथी ज़रूर आप डालिएगा, उसका भी फ्लेवर बहुत अच्छा आता है पनीर में। तो आप देख सकते हैं मटर पनीर रेडी हो गया है। आप जितना गाढ़ा खाएँ उसको और मतलब आप पानी अपने हिसाब से खा सकते हैं, जिस तरीके का भी आप पसंद करते हैं। और मैंने आज सुबह जब मेरी बेटी स्कूल गई थी तो मैंने उसके लिए सुबह हलवा बनाया था, तो सुबह हलवा रखा हुआ था तो मैंने सोचा लाओ उसको भी गर्म कर देती हूँ, तो मैंने हलवा भी गर्म कर दिया था। और अब आप देख सकते हैं कि आटा बहुत सॉफ्ट हो गया था, तो ये आराम से हम मार पा रहे थे, इतना इसमें ज़ोर नहीं लगाना पड़ता है। तो आप जब भी आटा मारें तो इसी तरीके से आप करें, थोड़ी देर के लिए उसको रख दें तो बहुत मतलब सॉफ्ट हो जाता है और इसमें इतना ज़ोर लगा लगा के हमें आटा नहीं मारना पड़ता है। हम यहाँ पे फुल्का बनाऊँगी तो मैं क्या करती हूँ, जब भी मैं पहली रोटी बनाऊँ, ऑलमोस्ट सभी यही करते होंगे कि पहली रोटी गाय के लिए निकालते हैं, तो मैं यहाँ पे पहली रोटी गाय के लिए बना के फिर मैं यहाँ पे अपनी रोटियाँ तैयार करूँगी। और हाँ, अगर थोड़ा सा भी ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करके जाइएगा और कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि आपको ये जो मैंने रेसिपी और ये जो चीज़ें शेयर की हैं आपको कैसा लगा है और आप कैसे पनीर बनाते हो, मुझे ज़रूर कमेंट सेक्शन में बताइएगा। बहुत दिनों बाद वीडियो शूट कर रही हूँ तो थोड़ा सा अगर कहीं से भी ऊपर नीचे हो जाए तो प्लीज़ सॉरी उसके लिए।
और चलिए अब हम लंच की थाली प्रिपेयर करते हैं। जो जो भी मैंने बनाया है वो सारी चीज़ें अब मैं इसमें अरेंज करके रखती हूँ। तो ये लीजिए मेरी वेज थाली तैयार हो गई है।